Hello dear students, as usual I am Navanil Gaur from Tagore School Parbatsar and we are studying our environmental studies book of class 4th in this video. हम लोग स्टडी कर रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास की ईवीएस बुक को। And dear students, as you know, जैसा कि आप जानते हैं, we are studying the fourth lesson journey of food in these days. इन दिनों हम लोग स्टडी कर रहे हैं हमारा fourth lesson journey of food यानी भोजन की यात्रा, कि भोजन खेत में, फार्म में, वहाँ पर ग्रो हो करके, वहाँ उग करके हमारी प्लेट तक कैसे पहुँचता है। ये जो भोजन की यात्रा है, ये जो जर्नी है फूड की, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर स्टडी कर रहे हैं। We have studied one video already in our previous video. अपने पिछले वीडियो में हम ऑलरेडी इसका एक पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं इस लेसन का। And today we are going to start the second part of this lesson. और आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारे इस लेसन का second part. So let's see on the screen, इसलिए स्क्रीन पर ध्यान दीजिए and try to understand the things. इसलिए चीज़ों को समझने की कोशिश करें और ध्यान से सुनें, listen carefully. We also get a food, few food items from animals. We means हम, आल्सो मीन्स भी, गेट मीन्स प्राप्त करते हैं, ए फ्यू फूड आइटम्स यानी कुछ, ए फ्यू यानी होता है कुछ, फूड आइटम्स यानी भोजन के पदार्थ, फ्रॉम एनिमल्स यानी जानवरों से। हम कुछ भोजन के आइटम्स, कुछ फूड आइटम्स एनिमल्स से भी प्राप्त करते हैं। हमारे भोजन के कुछ पदार्थ हमें जानवरों से भी प्राप्त होते हैं। सम पीपल यानी कुछ लोग, रियर यानी पालते हैं। रियर का मतलब होता है पालन करना, पालना। कुछ लोग रियर यानी पालते हैं एनिमल्स यानी जानवरों को, लाइक काउज यानी जैसे कि गायों को, बफेलोज यानी भैंसों को, गोट्स यानी बकरियों को, शीप यानी भेड़ों को, एटसेट्रा आदि। कुछ लोग इन ऐसे जानवरों को रियर करते हैं यानी पालते हैं। पीपल यानी लोग, who rear goats and sheep, वो लोग जो कि रियर यानी पालते हैं बकरियों और भेड़ों को, फॉर मीट यानी मांस के लिए, मिल्क यानी दूध के लिए, एंड वूल यानी ऊन के लिए, आर कॉल्ड उनको कहते हैं लाइव स्टॉक फार्मर्स। उनको लाइव स्टॉक फार्मर्स कहते हैं। लाइव स्टॉक का मतलब होता है पशुधन, पशुधन किसान।
ऐसे ऐसे फार्मर्स जो मिल्क के लिए, मीट के लिए, वूल के लिए एनिमल्स को यानी गोट और शीप को यानी भेड़ और बकरियों को भी पालते हैं, उनको लाइव स्टॉक फार्मर फार्मर्स कहते हैं, पशुधन वाले किसान कहते हैं। सम पीपल यानी कुछ लोग रियर यानी पालते हैं काउज एंड बफेलोज, कुछ लोग गाय और भैंसों को पालते हैं फॉर their milk, उनके दूध के लिए। दे सेल मिल्क, वे बेचते हैं दूध को, एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, और दूध के बने हुए जो प्रोडक्ट्स होते हैं जैसे दही है, छाछ है या और भी जो चीजें पनीर वगैरह है, जो मिल्क के प्रोडक्ट्स सेल करते हैं, या तो मिल्क सेल करते हैं या मिल्क के प्रोडक्ट्स सेल करते हैं। दे आर कॉल्ड, उनको कहते हैं डेयरी फार्मर्स, उनको डेयरी के किसान कहते हैं, डेयरी फार्मर्स कहते हैं। तो टू टाइप के फार्मर्स के बारे में यहाँ बताया गया है, लाइव स्टॉक फार्मर्स और डेयरी फार्मर्स। डेयरी फार्मर्स तो वो है जो मिल्क या मिल्क के प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं, और लाइव स्टॉक फार्मर्स वो हैं जो मिल्क भी, मिल्क के लिए, मीट के लिए और वूल के लिए भेड़ और बकरियों को यानी शीप एंड गोट्स को रियर करते हैं, वो लाइव स्टॉक फार्मर्स हैं। और जो मिल्क और मिल्क के प्रोडक्ट्स सेल करते हैं और उसके लिए काऊ और बफेलो को रियर करते हैं, वो डेयरी फार्मर्स होते हैं। Some farmers also rear poultry birds, कुछ ऐसे फार्मर्स भी होते हैं जो कि पोल्ट्री बर्ड्स को रियर करते हैं, जो कि अंडे देने वाले पक्षियों को पालते हैं। पोल्ट्री बर्ड्स वो होते हैं जो अंडे देने वाले पक्षी होते हैं, उनको पोल्ट्री बर्ड्स कहते हैं। तो कुछ ऐसे फार्मर्स भी होते हैं जो पोल्ट्री बर्ड्स यानी अंडे देने वाले बर्ड्स को रियर करते हैं यानी पालते हैं। सच एज जैसे कि हैंस यानी मुर्गियां, एंड डक्स और बतखें। फॉर their eggs, उनके एग्स के लिए, उनकी, उनके अंडों के लिए ऐसे एग्स, uh, ऐसे जो हैंस है या डक्स है, ऐसे जो बर्ड्स हैं, पक्षी हैं, उनको पालते हैं, उनको रियर करते हैं। तो ऐसे भी फार्मर्स होते हैं, पोल्ट्री फार्म, पोल्ट्री फार्मर्स कहलाएँगे वो। और एक और होते हैं जिसको हम कहते हैं फिशरमैन यानी मछुआरे। अपने यहाँ तो आसपास में कोई समुद्र नहीं है, नदियाँ नहीं है, इसलिए मछलियाँ पकड़ने का कोई ऐसा बड़ा ऑक्यूपेशन नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पर अपने जो खारिया तालाब है और जो यहाँ पर जो डैम बना हुआ है परबतसर में, उसमें से फिशिंग की जाती है, यानी वहाँ पर मछलियाँ पकड़ी जाती है। और जो मछलियाँ पकड़ते हैं वो कहलाते हैं फिशरमैन, मछुआरे कहते हैं उनको। फिशरमैन कैच फिश, मछुआरे यानी फिशरमैन, कैच यानी पकड़ते हैं, फिश यानी मछली को, फ्रॉम रिवर्स नदियों से, एंड सीज यानी सागरों से, महासागरों से, and sell in the market और बाजार में बेचते हैं।
अपने यहाँ इधर मेन मार्केट में ऐसी दुकानें नहीं लगती है, कोई कहीं इधर उधर साइड में लगती है ऐसी दुकानें, और यहाँ पर ज़्यादा लोग ऐसे मांस खाने वाले हैं भी नहीं, इसलिए वो उधर ही लगती है जिधर वो लोग होते हैं, जो कार्निवोरस टाइप के जो पर्सन्स होते हैं उनके लिए जो ये मीट की जो शॉप्स है वो साइड में होती है। लेकिन जहाँ पर ज़्यादा लोग होते हैं ऐसे वहाँ पर मेन मार्केट में भी इस तरह की शॉप्स देखने को मिलती है। तो फिशरमैन वो लोग होते हैं जो मछलियों को कैच करते हैं, पालते हैं। इधर एक इंफॉर्मेशन बॉक्स दिया हुआ है, इन्फो बॉक्स यानी इंफॉर्मेशन बॉक्स है ये, एक सूचना या कुछ जानकारी दी हुई है इसमें। आइए इसको देखते हैं क्या लिखा है इसमें। ऑर्गेनिक फार्मर्स यानी जैविक किसान। जो ऑर्गेनिक फार्मर्स होते हैं यूज यानी उपयोग करते हैं नेचुरल मेथड्स, वो प्राकृतिक तरीकों का उपयोग करते हैं। देखिए आजकल खेतों में दो प्रकार से फार्मिंग की जाती है, खेती की जाती है। एक तो जिसमें नेचुरल तरीके से खेती की जाती है, यानी बीज भी अपना खुद का बना हुआ, खाद भी गोबर की या फिर किसी जीव से बनी हुई, और, और ये दवाइयाँ भी जहरीली दवाइयाँ नहीं डाली जाती है उस खेत में। उसमें जो दवाइयाँ डाली जाती है वो गोमूत्र से और इस तरह की दवाइयाँ डाली जाती है, या दूसरे जो प्लांट्स होते हैं उनसे दवाइयाँ बना के डाली जाती है। ये जो तरीका होता है खेती करने का, फार्मिंग का, ये ऑर्गेनिक फार्मिंग कहलाती है और ऐसे जो फार्मर्स होते हैं वो ऑर्गेनिक फार्मर्स कहलाते हैं। हालांकि ऐसे फार्मर्स बहुत ही कम बचे हैं, लेकिन वो जो फसल पैदा होती है वो बहुत अच्छी होती है अपनी हेल्थ के लिए। दूसरे टाइप की फार्मिंग आजकल ज़्यादा होती है जिसमें रेडीमेड बीज लाते हैं और उसमें फिर खाद भी गोबर की नहीं डालते हैं, यूरिया और जो केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं वो डाले जाते हैं अधिक उत्पन्न करने के लिए, उसको अधिक प्रोडक्शन के लिए, और फिर उसमें दवाइयाँ भी जहरीली डाली जाती है कीड़ों को मारने के लिए। तो ऐसी फार्मिंग, फार्मिंग जो है वो ज़्यादा होती है आजकल। 95% ऐसी फार्मिंग है, 5% लोग ही बचे हैं ऑर्गेनिक फार्मर्स वाले। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि ऑर्गेनिक फार्मर्स कौन होते हैं। Organic farmers use natural methods. जो ऑर्गेनिक फार्मर्स होते हैं वो प्राकृतिक तरीकों को यूज करते हैं, लाइक क्रॉप डाइवर्सिटी। देखिए खेत में, आ, खेत में जो अच्छी फसल पैदा हो उसके लिए मिट्टी के अंदर, सोइल के अंदर पोषक तत्वों का होना बहुत जरूरी है, यानी न्यूट्रिएंट्स का होना बहुत जरूरी है। और वो न्यूट्रिएंट्स या तो खाद से मिलते हैं या पेस्ट इनसे, फर्टिलाइजर्स से मिलते हैं, खाद या उर्वरक से मिलते हैं। लेकिन एक तरीका और है कि अगर आप फसलों को बदल बदल के बोते हो, दाल वाली फसलें बोते हो तो आपकी मिट्टी में जो पोषक तत्व हैं वो ऑल ऑटोमेटिक आ जाते हैं। तो इसको, इसके, इसको बोलते हैं क्रॉप डाइवर्सिटी, यानी अलग अलग प्रकार की फसलें बोना। इससे भी खेत तैयार होता है, इससे भी खेत की जो मिट्टी है वो उपजाऊ बनती है। तो वो जो ऑर्गेनिक फार्मर्स होते हैं, जो जैविक कृषि करने वाले किसान होते हैं, यूज नेचुरल मेथड्स, वो प्राकृतिक तरीकों का उपयोग करते हैं, लाइक क्रॉप डाइवर्सिटी, जैसे कि विविध प्रकार की फसलें बोकर, एंड सोइल मैनेजमेंट, और मिट्टी का प्रबंधन करते हैं, वो मिट्टी की जांच कराते हैं। आपकी खेत की मिट्टी की जांच आप करा सकते हैं, उसमें जो कमी है उसकी पूर्ति के लिए उसी प्रकार की खाद डाली जाती है। तो सोइल मैनेजमेंट करते हैं, वो मिट्टी का प्रबंधन करते हैं, मैनेजमेंट करते हैं। To keep the soil healthy, मिट्टी को हेल्दी रखने के लिए, मिट्टी को स्वस्थ रखने के लिए वो ऐसे किसान जो होते हैं वो सोइल मैनेजमेंट करते हैं, क्रॉप डाइवर्सिटी करते हैं और नेचुरल मेथड्स को यूज करते हैं। ऐसे जो किसान होते हैं वो ऑर्गेनिक फार्मर्स कहलाते हैं। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स के थ्रू अपने को कुछ शो किया जा रहा है, देख सकते हैं आप, ये कोई गाय का दूध निकाल रहा है, तो इसको दूध निकालने को बोलते हैं मिल्किंग। दूध निकालने की जो एक्टिविटी है उसको मिल्किंग कहते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है डेयरी फार्मर्स, ये डेयरी फार्मर्स है जो गाय भैंस को पालता है, रियर करता है और वहां से सेल करता है मिल्क को। तो ये डेयरी फार्मर है। मिल्किंग ए काउ, एक गाय को ये मिल्किंग कर रहा है, गाय की यानी दूध निकाल रहा है। सेकंड आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ बर्ड्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, मुर्गियां टाइप के। तो पोल्ट्री फार्मर है ये, ये अंडों के लिए जो पोल्ट्री बर्ड्स है उनको रियर करता है। कलेक्टिंग एग्स, ये अंडे इकट्ठे कर रहा है, ये रोज रोज अंडे देती रहती है मुर्गियां और ये इकट्ठे कर करके बेचते रहते हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फिशरमैन है, जो कि मछुआरा अपन हिंदी में कहते हैं इसको। मछलियां पकड़ने के लिए इसने जाल डाल रखा है इसमें पानी में, और देखिए अंदर काफी मछलियां इसके फंसी हुई है। फिशरमैन है ये, कैचिंग फिश, ये पकड़ रहा है फिशेज को। तो ये हमने पढ़ा यहाँ पर दो तीन टाइप के फार्मर होते हैं, और इस तरह से फार्मर के, फार्मर खेत में फसल उगाने के साथ साथ में एनिमल रियरिंग भी करते हैं, पशुपालन भी करते हैं, और इस तरह से हमारी भोजन का एक हिस्सा पशुओं से भी हमें मिलता है, एनिमल्स से भी हमें प्राप्त होता है। हम दूध पीते हैं वो हम एनिमल्स से मिलता है। कोई जो लोग हैं वो अंडे खाते हैं, कुछ लोग जो मीट खाते हैं वो भी एनिमल से मिलता है उनको। और मेनली तो अपना जो भोजन है वेजिटेरियंस का वो तो ज़्यादातर प्लांट्स पे डिपेंड है, लेकिन दूध हम लोग सब पीते हैं और दूध से बनी हुई चीज़ें भी हम खाते हैं। हम दूध से छाछ है, दही है, पनीर है, मक्खन है, घी है, ये सारी चीज़ें हमें एनिमल्स से मिलती है। तो इस तरह से हमने देखा कि एनिमल्स से भी हमें फूड आइटम्स मिलते हैं और प्लांट से भी मिलते हैं। अब बात करते हैं आगे की।
From farm to our house, खेत से हमारे घर की, खेत से हमारे घर तक। खेत में कोई चीज उगी वो अपने घर तक कैसे पहुँचती है। फ्रॉम फार्म यानी खेत से टू our house यानी हमारे घर तक। Farmers take the produce, farmers यानी किसान, टेक यानी ले जाते हैं, द प्रोड्यूस यानी उत्पाद, जो भी उनके खेत में पैदा होता है उसको प्रोडक्ट, प्रोडक्ट भी कह सकते हैं हम, प्रोड्यूस भी कहते हैं। तो फार्मर्स यानी किसान, टेक यानी ले जाते हैं, द प्रोड्यूस यानी उत्पाद को, टू मंडीज, मंडियों में ले जाते हैं, और होलसेल मार्केट्स या फिर बड़े मार्केट्स में ले जाते हैं जिसको होलसेल मार्केट कहते हैं। दो टाइप का मार्केट होता है, एक तो होलसेल, एक रिटेल। होलसेल यानी बड़ा मार्केट जहां चीजें बड़ी क्वांटिटी में बिकती है, और रिटेल मार्केट में छोटी क्वांटिटी में चीजें बिकती है। तो जो किसान है वो अपने प्रोड्यूस को, अपने उत्पाद को, अपनी फसल को वो मंडीज में ले जाते हैं, या तो मंडियों में या फिर होलसेल मार्केट में ले जाते हैं। In nearby towns and cities, जो भी उनके पास की टाउन्स यानी कस्बे एंड सिटीज और शहर होते हैं, वहां पर जो होलसेल मार्केट या फिर मंडीज होती है वहां पर किसान लेके जाते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं एक चित्र दिया हुआ है, पिक्चर यहां पर शो की हुई है, फूड प्रोसेसिंग। यहां पर भोजन की प्रोसेसिंग हो रही है, यानी किसान जो खेत से अनाज लाता है या जो भी प्रोडक्शन लाता है उससे फिर कई आइटम बनाए जाते हैं, उसको फूड प्रोसेसिंग कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये ट्रक के थ्रू जा रहा है, यहाँ पर लोड होकर के किसान की जो खेत से फसल है वो जा रही है। तो वो किसान अपना, अपना जो प्रोडक्शन है, अपना जो उत्पादन है वो मंडीज में ले जाते हैं या तो या होलसेल मार्केट में ले जाते हैं। Some of the farm and dairy products, कुछ ऐसे होते हैं जो फार्म यानी खेती के और खेत के और डेयरी यानी डेयरी जो दूध उत्पादन का केंद्र होता है, डेयरी के जो प्रोडक्ट्स होते हैं यानी दूध के जो उत्पादन होता है या खेत का जो उत्पादन होता है, दोनों में से कुछ जो उत्पादन है आर टेकन, उसको ले जाया जाता है टू फैक्ट्रीज, फैक्ट्रियों में, फॉर प्रोसेसिंग एंड पैकेजिंग। उनकी फिर प्रोसेसिंग होती है यानी उससे नए आइटम बनाए जाते हैं और उनकी पैकेजिंग की जाती है, पैकेट उनको पैक किया जाता है। यानी कुछ तो खेत में से कुछ जो प्रोडक्शन है वो तो चला गया मंडियों में या फिर होलसेल मार्केट में, कुछ चला गया फैक्ट्रियों में। फैक्ट्रियों में फिर उसकी प्रोसेसिंग होती है, उससे कई चीजें बनाई जाती है और उनको पैक किया जाता है। शॉपकीपर्स यानी जो दुकानदार होते हैं, बाई यानी खरीदते हैं द फूड आइटम्स, वो जो फूड आइटम्स है वो शॉपकीपर यानी छोटे दुकानदार खरीदते हैं फ्रॉम द होलसेल मार्केट. जो बड़ा मार्केट होता है जिसको होलसेल मार्केट कहते हैं, वहां से फिर शॉपकीपर्स वो जो खाने पीने की चीजें हैं, फूड आइटम्स हैं, उनको बाय करते हैं यानी खरीदते हैं।
They sell them to us, और वो जो शॉपकीपर है जो होलसेल मार्केट से बाय करते हैं, दे सेल वो बेचते हैं, देम यानी उन चीजों को, टू अस हमारे को, हमें। वो फिर जो रिटेलर होते हैं जिनको छोटे दुकानदार कहते हैं, शॉपकीपर्स कहते हैं, वो फिर हमें सेल करते हैं वो चीजें। फाइनली यानी अंत में, we cook हम पकाते हैं, एंड ईट फूड और खाते हैं भोजन को। इन दिस वे इस तरीके से, ए फूड आइटम एक भोजन का पदार्थ, रीचेज यानी पहुँचता है, अवर प्लेट हमारी प्लेट में, फ्रॉम the farm और फील्ड खेत या फार्म से। फार्म और फील्ड और लगाया हुआ है, या मतलब दोनों ही शब्दों का मतलब एक है, खेत। फार्म से या फील्ड से यानी खेत से हमारी प्लेट तक, इस तरह से, इन this way यानी इस तरह से ये जो भी प्रोडक्शन होता है खेत का वो हमारी प्लेट तक इस तरह से पहुँचता है। यहाँ पर और एक, एक दो पिक्चर्स दिए हुए हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं buying from items, buying food items. ये जो वुमन है ये कुछ फूड आइटम्स बाई कर रही है, खरीद रही है खाने पीने का सामान, और ये कुकिंग फूड भोजन पका रही है। तो इस तरह से हमारी प्लेट तक जो फूड आइटम है वो पहुँच जाते हैं। अब बात करते हैं हैंडलिंग फूड की, यानी भोजन को हैंडल कैसे किया जाए, उसको संभाला कैसे जाए। आपको भी पता है कि भोजन की चीज़ें जो फूड आइटम्स होती है वो अगर अपन उनको ध्यान से केयर के साथ नहीं रखें, ध्यान से नहीं रखें तो वो खराब हो जाती है। तो कैसे उनको संभाला जाए, हैंडल कैसे किया जाए यानी संभाला कैसे जाए, हैंडलिंग फूड भोजन को संभालना। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूरी है, to handle the food properly. Food को यानी भोजन को हैंडल करना यानी संभालना, प्रॉपरली यानी ठीक तरीके से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। We should not let our food, we should यानी हमें चाहिए, नॉट यानी नहीं, let our food go spoiled, spoil का मतलब होता है खराब हो जाना, गो स्पॉइल्ड यानी खराब हो जाना, नॉट लेट नहीं होने देना, we should not let our food go spoiled का मतलब हो गया हमें अपना भोजन खराब होने नहीं देना चाहिए। इस पूरे यहाँ से लेकर यहाँ तक एक ये फ्रेज बन गया, ये एक वाक्यांश बन गया। वी शुड, वी का मतलब अलग अलग बता दूँ मैं वर्ड टू वर्ड आपको। We means होता है हमें या हम, शुड यानी चाहिए, नॉट यानी नहीं, लेट का मतलब अनुमति देना, अवर यानी हमारा, फूड यानी भोजन, गो यानी जाना, स्पॉइल्ड यानी खराब होना। अब ये इसका जो सेंस है वो ये है कि हमें अपना भोजन खराब नहीं होने देना चाहिए और वेस्टेड या व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए, वेस्ट नहीं होने देना चाहिए। न स्पॉइल का मतलब होता है खराब हो जाना, वेस्ट का मतलब होता है व्यर्थ चले जाना, फालतू चले जाना। तो हमें अपना जो भोजन है, फूड है, वो न तो स्पॉइल होने देना चाहिए, न उसको वेस्ट करना चाहिए।
स्पॉइलेज ऑफ फूड यानी भोजन का खराब होना। कैसे खराब होता है भोजन, आइए देखते हैं। वी शुड ऑलवेज ईट, हम, हमें, शुड यानी चाहिए, ऑलवेज यानी हमेशा, ईट यानी खाना, हमें हमेशा खाना चाहिए फ्रेश फ्रूट, फ्रेश फूड, ताज़ा भोजन। हमें हमेशा फ्रेश फूड खाना चाहिए यानी ताज़ा भोजन खाना चाहिए। स्पॉइल्ड और स्टेल फूड, स्पॉइल्ड का तो मतलब होता है खराब होना, स्टेल का मतलब होता है बासी हो जाना। जब एक दो दिन भोजन पड़ा रहता है तो वो बासी हो जाता है, हिंदी में अपन उसको बासी हो जाना कहते हैं, इंग्लिश में उसको स्टेल कहते हैं। तो स्पॉइल हो जाना, खराब हो जाना या बास, बासी हो जाना फूड यानी भोजन का। ये जो खराब होया हुआ या बासी भोजन होता है, कैन कॉज यानी उत्पन्न कर सकता है डिजीजेज यानी बीमारियां। जो बासी या खराब खाना होता है, जो स्टेल्ड या स्टेल्ड या स्पॉइल्ड जो फूड होता है, वो डिजीज कॉज कर सकता है, बीमारियां पैदा कर सकता है और फूड पॉइजनिंग या भोजन से जहर भी पैदा हो सकता है अपनी बॉडी में। फूड पॉइजनिंग जिसको भोज, भोजन विषाक्तन कहते हैं हिंदी में, पॉइजन से बना है पॉइजनिंग। पॉइजन यानी होता है फूड जहर, और पॉइजनिंग यानी जहर, जहर पैदा हो जाना। तो ये जो बासी भोजन या फिर खराब होया हुआ भोजन अगर अपन खाते हैं तो वो हमारे अंदर एक तो बीमारी पैदा कर सकता है, डिजीज कॉज कर सकता है, या फिर ये हमारे अंदर फूड पॉइजनिंग भी कर सकता है, जहर भी पैदा कर सकता है। We can save our food, हम अपने फूड को, हम अपने भोजन को सेव यानी बचा सकते हैं फ्रॉम स्पॉइलेज, खराब होने से, by following some simple tips, निम्नलिखित कुछ साधारण टिप्स के द्वारा, कुछ उपायों के द्वारा। हम नीचे कुछ उपाय लिखे हुए हैं, कुछ टिप्स दी हुई है, सिंपल टिप्स हैं ये, साधारण बहुत सरल उपाय हैं, इनके थ्रू हम अपने भोजन को खराब होने से बचा सकते हैं। पहला उपाय क्या है? Always keep the food covered. Always means हमेशा, कीप यानी रखें, द फूड यानी भोजन को, कवर्ड यानी ढका हुआ। हमेशा भोजन को कवर्ड रखें, ढका हुआ रखें, खुला हुआ नहीं रखें। क्या होता है, खुला हुआ रहता है, अनकवर्ड रहता है फूड, तो जो मक्खियां होती है, जो हाउस फ्लाई होती है, वो आकर के बैठ जाती है फूड पर और वो गंदे कीटाणु लेकर के उन फूड में छोड़ देती है, तो उससे वो बीमारी अपने को हो सकती है। इसी के साथ कोई ज-, कोई जहरीला अगर इंसेक्ट यानी कीड़ा मकोड़ा उसमें आके गिर जाता है और कई बार अगर ध्यान में नहीं आता है तो वो अपन फूड अगर खा लेते हैं तो फूड पॉइजनिंग भी हो सकती है। इसलिए फूड को कवर करके रखना चाहिए, हमेशा ढका हुआ रखना चाहिए। पहला उपाय तो ये है।
सेकंड जो टिप है वो है स्टोर द फूड, यानी भोजन को स्टोर करें, यानी संग्रहित करें, इकट्ठा करके रखें। इन ए रेफ्रिजरेटर, फ्रिज में रखें। जितना गर्मी ज़्यादा होती है उतना ही फूड जल्दी स्टेल होता है, स्पॉइल होता है। जितना गर्मी होती है, गर्मी में जल्दी चीज़ें ख़राब होती है, और टेम्परेचर अगर अपन कम रखते हैं, सर्दी रहती है तो चीज़ें कम ख़राब होती है। इसलिए चीज़ों को, खाने पीने की चीज़ों को रेफ्रिजरेटर में रखा जाता है, फ्रिज में रखा जाता है, ताकि वो ख़राब नहीं हो, टेम्परेचर उसका ज़्यादा नहीं रहे। ये दूसरा तरीका है भोजन को ख़राब होने से बचाने का। थर्ड जो टिप दी हुई है वो है स्टोर, यानी इकट्ठा रखें, संग्रहित रखें। ड्राई आइटम्स यानी सूखे आइटमों को स्टोर करें, लाइक पल्सेज यानी जैसे कि दालों को, एंड राइस यानी चावल को, in air tight containers. Air tight क्या होता है? ऐसे जो कंटेनर्स, कंटेनर्स होते हैं डिब्बे, कंटेनर्स बोलते हैं डिब्बों को। तो ऐसे कुछ कंटेनर्स आते हैं मार्केट में जो एयर टाइट होते हैं, यानी उनको अगर बंद कर दिया जाए ढक्कन से तो फिर उसमें हवा भी नहीं घुस सकती, उसको बोलते हैं एयर टाइट। एयर टाइट मतलब जिसमें हवा नहीं घुस सकती, ऐसे कंटेनर्स जो होते हैं वो एयर टाइट कहलाते हैं। तो ऐसे एयर टाइट कंटेनर्स में हमें पल्सेज यानी दालों को, राइस यानी चावल को, ऐसे जो ड्राई आइटम्स होते हैं, सूखे जो आइटम्स होते हैं, उनको रखना चाहिए। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कवर्ड फूड दिखाया हुआ है, इस तरह से कवर लगा के रखना चाहिए। ये एयर टाइट कंटेनर्स हैं जिनको ढक करके अपन एयर टाइट यानी इसमें बिल्कुल भी हवा भी एंटर नहीं कर सकती और इसके कारण से ये खराब नहीं होती। रेफ्रिजरेटर में हम रख सकते हैं। लास्ट का जो पॉइंट बचा है वो है वेस्टेज ऑफ फूड यानी भोजन का व्यर्थ जाना। वेस्टेज होना यानी व्यर्थ जाना, फालतू चले जाना। We should not waste food, हमें फूड को वेस्ट नहीं करना चाहिए, हमें भोजन को व्यर्थ नहीं गंवाना चाहिए, वेस्ट नहीं करना चाहिए। We can avoid wastage of food, हम फूड के वेस्टेज को अवॉइड कर सकते हैं यानी उससे बच सकते हैं। हम भोजन को व्यर्थ गंवाने से बच सकते हैं, उसको अवॉइड कर सकते हैं by following some simple tips. निम्नलिखित कुछ साधारण उपायों के द्वारा हम भोजन को वेस्टेज होने से बचा सकते हैं। फर्स्ट जो टिप है वो है डू नॉट पुट, मत रखो एक्सेस फूड यानी ज्यादा भोजन। एक्सेस यानी अत्यधिक होता है, बहुत ज्यादा। एक्सेस फूड यानी अत्यधिक ज्यादा भोजन को मत रखो इन योर प्लेट, तुम्हारी प्लेट में। एट होम, घर पर भी, और एट पार्टीज या पार्टियों में भी। कई बार शादियों में जाते हैं लोग, ऐसे ही अपनी प्लेट को भर लेते हैं और फिर वो खा नहीं पाते और उसको जूठा छोड़ के आ जाते हैं, तो वो वेस्ट चला जाता है जो फूड होता है। इसलिए ऐसा नहीं करें, आप एक्सेस फूड को अपनी प्लेट में नहीं रखें।
Don't, do not put your, do not put excess food, अत्यधिक भोजन को नहीं रखें इन योर प्लेट, आपकी प्लेट में, भले ही घर पर हो भले ही पार्टी में हो। नंबर टू, कुक फूड यानी भो-, पकाएं भोजन को according to the number of people. According यानी अनुसार, भोजन को किसके अनुसार पकाएं, to the number of people यानी लोगों की संख्या के अनुसार पकाएं भोजन को। टू बी सर्व्ड, जिनको भोजन सर्व किया जाना है, परोसा जाना है, यानी जितने लोगों को, जितने पीपल को, जितने लोगों को जो फूड है वो सर्व किया जाएगा, परोसा जाएगा, जितने लोग खाने वाले हैं उतने लोगों के नंबर के आधार पर, उनकी संख्या के आधार पर ही हमें फूड कुक करना चाहिए, भोजन पकाना चाहिए। Number three, give left over food. Left over का मतलब होता है बचा हुआ या जूठा, जूठा भोजन जो होता है उसको लेफ्ट ओवर कहते हैं, जूठन जिसको अपन कहते हैं। गिव लेफ्ट ओवर फूड यानी बचा हुआ भोजन देवें, गिव यानी दें, टू नीडी पीपल, जरूरतमंद लोगों को, उसको फेंके नहीं बचे हुए भोजन को। लेफ्ट ओवर जो बच जाता है, जो लेफ्ट ओवर फूड होता है उसको आप नीडी पीपल को दे सकते हैं, जरूरतमंद लोगों को दे सकते हैं। Number four, store food properly यानी इकट्ठा करें फूड यानी भोजन को प्रॉपरली यानी ठीक तरीके से। फूड को प्रॉपरली स्टोर करें, ठीक तरीके से इकट्ठा रखें, सो that ताकि it does not become stale, ताकि ये स्टेल नहीं बने यानी ये बासी न बने। उसको प्रॉपरली आप स्टोर करें, रेफ्रिजरेटर में स्टोर करें या जैसे भी उसको आप ख़राब होने से बचा सकते हैं वैसे स्टोर करें ताकि वो स्टेल ना हो, बासी ना हो। और ये लेसन अपना कंप्लीट हो गया है। टीचर्स नोट में लिखा हुआ है, मेरे लिए है ये note. Take the students to a farm, students को एक खेत में ले जाएं, एंड शो और दिखाएं, देम यानी उनको, हाउ फार्मर्स वर्क देयर, कि कैसे किसान वहाँ पर काम करते हैं। तो आपने भी ज़रूर देखा होगा कभी न कभी खेत में जाकर कि कैसे किसान काम करते हैं, और नहीं तो स्कूल खुलेगी तब ऐसा कोई विजिट बनाएंगे अपन। ये कोई रिटर्न वर्क नहीं है, it is a activity only. So dear students, we have completed all the lesson today. आज हमने इस लेसन को कंप्लीट कर दिया है। And now we have to start our remember point. इस लेसन के जो याद रखने वाले बिंदु हैं वो हमें रीड करने हैं और उसके बाद क्वेश्चन आंसर स्टार्ट हो जाएंगे। But time of the video is over now, लेकिन अब जो वीडियो का टाइम है वो ओवर हो चुका है। We can't continue the lesson, हम इस लेसन को कंटिन्यू नहीं रख सकते हैं अब। So we have to finish the lesson today. आज हमें इस लेसन को फिनिश करना होगा यहीं पर।
We will meet in next video, हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। And we will read the remember points, हम लोग रिमेंबर पॉइंट्स पढ़ेंगे अगले वीडियो में और फिर इसको क्वेश्चन आंसर्स जो इसकी एक्सरसाइज है वो स्टार्ट करेंगे। I want to tell you, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके पास नोटबुक में जितना वर्क आपने रिटर्न वर्क में अभी तक कर रखा है उसको प्रिपेयर करें, उसको याद करें, क्योंकि नेक्स्ट जो संडे सैटरडे आएगा उसमें आपका टेस्ट होने वाला है। पिछली, पिछले टेस्ट में जहां तक का सिलेबस आ चुका था उसके बाद जो भी सिलेबस हुआ है रिटर्न वर्क के रूप में आपकी नोटबुक में, वो आपके, आपके टेस्ट में आएगा, इसलिए आप उसको लर्न करते रहें और इसके लिए अपना टाइम दें। Okay dear students, have a nice day, see you and bye.